पाइतारी से दर्स ताथ सो डियालिस स्कूल जो है उसमें सारे लोगों को बहाली का मुखा मिले और नई रिक्ति को जोड़ कर आए और जड़ा से जड़ा बहाली मिले यहीं में भीहार के दिमान करता हुजा ही ज़़ाइब साथ पी चरण सीचो की बहाली को लेकर क्या हाज बारता लाप हो यह आज हमारे साथ सत्यम जी भी जुड़ेंगे तिर पुरारी जा भी जुड़ेंगे यानि की कहा जा तो एक पार तीछे घुमा कर दिख लाएगा दिखला दिजे कामरा गुमा यह बहुत सारे आज स्टुए पले में पठ्टा का सच्वाले में बिनाथ 17 तरीफ के दिन आज शुक्रवार के दिन मिलने वालता है अपर मुखसची उसरद नहीं है और रभी प्रकासद नहीं है पठ्टना धेवलेबर जिस गारण से मेरी माज़ खूच लेकर हमा सच्वाले में आयते हैं सब्सक्राइब को तोड़ कर महिना के जगा उपर फुरुस को बॉका जिया जाए और जो शीट बच जाता है उसको डायर्क बहाली किया जाए जिसको पचास पॉइंट एक पॉइंट एक से लेकर एक परसंट से जिसका वेगा उनको भी बहाली का मौका मिले और दूसरी मेरी मांघ की कि दो मिशाहिल को सक्ती से लाभड किया जा है कि अगर कोई बाहर के देख्ती अगर आता उतर पते जाते हुए और बंगाल से चाटे हुए जारखन से से लेली करान किया पाल तो भी ब्यूह साथकर खरी करने हैं और उनको ब्रूपने में दिक्कर ज मांगता है तर्फिक्टेस में में दिकत हो रही है उस नेमी को सुधारने के लिए मैं अजसे मांगता है कॉरेक्षन प्रब्लम गोर्य है एफड़ेट लगाकर उनको भी मुझा दिया जाए बहाली में ताकि जादे से जादा बच्चों को दिकत नहीं और मेरी आगली मांग थी कि मैं सोचता हूँ कि जो जितनी सारी अभी भर जीवाना चल रहा है आधार कार्ट चल रहा है अधार करें थीच़ंग जो पर थीचा मंतरी है उन्सें में बोटा हूब कि इसमें बाहली हो उसे में शीजेट के लिए त्थमने लाता है उस थमने को प्रवी प्रकासर के पास अब देखा जाए तो रभी प्रकासर से नहीं मुणा काथ हुआ मैं वादा करता हुँ एक लग्तिसनर मां से कि उनके बच्चे नौकरी करें इसके लिए मैं तब पर खड़ा हूँ और आगे भी खड़ा रहूँगा मैं सत्यमकुमार आज पुरे बिहार के सामने एलाग करता हूँ कि इसके इस मांग के लिए मुझे दर्गादन भी कटाना पड़ता हूँगा इस मांग को रखोंगा ताकि गरीब घर के जो बच्चे हैं 2008 से पहले जितने सारे मैट्रिक किये हुए बच्चे उनकी मेघंट बहुत कम बनती है क्योंकि उसमें जो टॉपर थे उसमें 70 की बिलों में टॉप कर जाते हैं इसलिए मैं चाहता हूँ कि डाइरेक्ट एस्पोर लेकिन इन्हों ने बात कहाrig civarks को लेकर कि एजसरले बाथ से इसलिए बहुत मेहनत जुपूर और आज के समय में आजके समय में बहारी में और सारे लोगों को भी बहाली में मौका दिया जाए जितने सारे लोग बिहार के अंदर है वो एज रिलेसेसन वाले जितने सारे लोग है जैसे लगवाद दो सजार से बारा हजार लोग ऐसे है जो एज रिलेसेसन चाहते हैं उनको भी बहाली में मौका मिले और मेरी दिवांड ये है कि बिहार में ज्यादा से ज्यादा बहाली हो इननों जा हुए आधे मचल स्ância चै-इस में लोगों को भायली का मुख्या मिले और नई रिक्टी को जोड़ कर आ रहे हैं और जादा से जादा करने के लिए किसी का डिकुमेंटेशन में राइटिंग में नेम में प्रोब्लेम था कोई मेधां के बारे में समझना चाह रहे थे हम लोगों ने जो आया था यहां पर सचिवाले में पहला दोड़ा मंत्री जी कहां गये थे और मंत्री जी कहां जब हमने बात रखा थी यह जिए दिर्लेसेशन की मुझता पर है क्या हुआ तो उन्होंने कहा कि चिंटा करने की ज अधिया तो मैं देखता हूं कि मामला कभी गंघिर मुदा में लटका हुआ है हमारा जो इन्लैसिस है पता चला है कि यह रिलेक्सेशन पूरे इतिहास में देशिया सिछक की बहाली में तो एक बार मदन मोहन महाजाजी के प्रयास से दस बर्सों का मिला था और दस बर्सों क को मानते हुए एज रिलेक्सेशन के लिए समान परसाश्निक विभाग से या आधेश लेकर के पारी तुबा था जो 2012 से और 19 की सिक्षक पहाली के मठे में यह अधाता सिक्षक की पहाली हुए जब 220 की हम लोगों ने जो सिक्षक पास किया 210 और सिक्षक नियमा वनी बना 220 ही समान समान परसाश्निक एज इसंका डिमांड रखा है हुए और कौन इसका क्मिटी है geek on कमीटी है इस वास्तव में है नहीं पकिटा सुर द्रभी सर्थे नहीं सब्सक्राइब तो अभी यह हमको ग्यांत हुआ है सच वाले से जो बैठक होने वाली है और बैठक में अपना बैठक ही नहीं हुआ है सब्सक्राइब और बैठक में जो भी सक्षम पनाजी का रही है हम लोग अपनी बात व्यापन के माध्यम से चाह सिक्षा मंत्रिक हो गयों अपर सचीब है दीपक सर है प्राइमरी के निदेशक रविसर हैं अपनी बात अपनी लोग रखते आए हैं और रखते रहेंगे लेख लोग यह जानना चाहे जाने साथ्यों को आगाह करता हूं कि जितने भी पर्देश के साथ ही है परतेक सब्ता में एक बार का दौरा सच्वाले में सुनिशित कीजि इसलिए आपकी भागेदारी इस रियेज रिलेक्सेशन में सुनिशित होना थे दूसरी मुद्धा जो कंफ्यूजन का मुद्धा हुआ था कि क्या एस्टेट के तर्च पर सीटेट को भी इविडेंस में लाइएगा एकेडमी को हटाइएगा या जिस तरह से एस्टेट मेर कि लड़ाई आपस में लड़ते रहते हैं या या मनोदसा या परिष्टिती को समझ करके सीटेट अवियर्थी की में भुदना पड़ेगा इस बात की भी चर्चा हम लोगों ने किया है कि क्या होना चाहिए तो इसमें हम लोगों ने बहुत सारी बाते हैं जो ओपिन नहीं मिलेगा या नहीं संगत बात नहीं है मैं इस मेडिया के माध्यम से काता हूँ कि सीटेट काभी एकेडमी और सीटेट को मिला करके मेधा आंक बनाना चाहिए ब्रिवाग और त्याले के उपर रख चुका हूं हमारे अभियर्थी कुछ दिये हैं इंटर्म ज्यापन भी दिये हैं जिस पर मैं उपिन नहीं कर सकता हूं लेकिन बहुत अंदर तक पहुंचा है अगला मुता है रिक्तियां को ब्रेविंग करके नॉनलाइजेशन कर जो हमारी मुता था इसमें हम लोगों ने तरक दिया है कि जो छट्टी चलन की परकिरिया बहाली हुआ जिसमें पुरुष अभियर्थी और अभियर्थी रहते हुए बज की संचारिक्तियां की नमरा में नहीं हो तो उन्होंने कहा है कि पिछली रिक्तियां को जोर करके नई रिक्तियां बनाई जाए इसलिए मैं प्रदेश के तमाम साथियों से अग्रा करता हूं कि जिस तरह से चार सालों की लडाई में आपका साहनगूती और त्यार हम लोगों के बीच मिलता रहा आज य निंद कहां उनकी आँखों में जो धून के मतवाले हैं कति के चृष्णा और वर्ति हैं परतिपग में छाले हैं मैं अभियरती को ना सोने दूंगा और ना जगने दूंगा मैं पीच रास्ते में चप्तक लिगन चप्ता जारी रहनी चाहिए सचिवाले का दोड़ा वर्त हैं लेक्त में धिपडारी परदेश अडेक्टिटटव अभियरती संग के तरफ से परदेश के तमान साथिओं काकरता हूं कि इस आंदोलन नहीं एक पुर्बानी है और इस पुर्बानी में आपको पाटिसेपेट करना होगा और ऐसे अभियरतियों को मैं करना चाहत कि इस सरकार हो हम अपनी मान के लिए उर्ति कराने के लिए न्याले तक जाना होगा जैने तक जाएंगे देख की नोटिफिकेशन में यह द्रिलिक्सेशन को गमीरता से लेते हुए इस मान को मरभा करके रहेंगे ऐसे जाने की जरूरत नहीं है हमारा प्रियास आपका प्रिया लेकिन मेरी मांग उन्हें बिहार के जितने सारे अप्यारती हैं उनसे मैं फिर से बोलना चाहता हूं कि आज दिनांग 17 तारीक को शुक्रवार के दिन मैं सचिवाले में आया और 50,000 जो सीट है उसको खंडवाइस तरीका में डोड़ने के लिए मैंने एक ग्रूपी बनाया से आधि के सर्टफ बोक्स में जाके लिए आप अगर नहीं डाॉड़लोड कि अंतर ब्रचा नी कि आधि नहीं सीचोने डाउनलोड के के इस चीज को लिकर सीटफ सरा मिं लेले आगा छिंगarin कैसे ते pan cc